नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, J R F 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम UGC Net Paper 1 की जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज़ है वो आपके बीच में लगातार कर रहे हैं। इसमें हमने इससे पहले चार लेक्चर्स कर लिए हैं और आज हम इसका जो पांचवा लेक्चर है वो करने जा रहे हैं। और प्रत्येक लेक्चर में लगभग हमने 10-10 प्रश्नों को इसमें डिस्कस किया है और उन 10 प्रश्नों के साथ हमने और चीज़ों को भी बहुत सारी चीज़ें इसमें डिस्कस कर ली हैं। तो अगर आपने अभी तक पहले के पांच लेक्चर्स नहीं देखे हैं दोस्तों, तो आप एक बार हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है UGC Net Paper 1 के नाम से, आप उसको देख सकते हैं। वहाँ पर आपको पहले के लेक्चर्स सब के सब उपलब्ध हो जाएंगे। और अगर आप हिंदी विषय से तैयारियां कर रहे हैं दोस्तों यूजीसी नेट की, तो आपके लिए एक और चीज़ ये भी है कि Hindi sahitya warta चैनल के माध्यम से हम लगातार कंटिन्यूटी के साथ जो अपनी Ugc Net Jrf 2021 की तैयारियां कर रहे हैं, तो आप चाहें तो Hindi sahitya warta चैनल के साथ भी जुड़े रह सकते हैं। तो इसमें देखिए, हमने इससे पहले अपने हर टॉपिक से लगभग थोड़े थोड़े प्रश्न हम लगातार रखते हैं और ये सीरीज़ हमारी लगातार चलती रहेगी जब तक यूजीसी नेट का पेपर हो नहीं जाता। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम प्रश्न संख्या देख लेते हैं। यहाँ पर 41, 40 तक के प्रश्न हमने पहले डिस्कस कर लिए हैं। तो प्रश्न है देखिए, शिष्य केंद्रित शिक्षा का अर्थ क्या होता है। हालांकि ये प्रश्न थोड़ा सा हमने पहले इसको डिस्कस कर लिया था, जहां पर इसको हमने थोड़ा घुमा के पूछा था और यहाँ पर इसको रखने का मतलब यही था कि आपको इस तरीके से प्रश्न घुमा फिरा के ही पूछे जा रहे हैं और लगातार यही चीज़ की जा रही है। बाकी कोई नई चीज़ इसमें हम देखते हैं कि वो नहीं हो रही, क्योंकि यूजीसी नेट की परीक्षा एक दिन नहीं होती, दो दिन नहीं होती, बहुत ज़्यादा परीक्षाएं होती हैं और प्रश्न को जो है सिर्फ उल्टा पुल्टा करके ही आपको पूछा जाता है। तो इसलिए आपने क्या करना है कि सब प्रश्नों को सही तरीके से, जिस भी तरीके से प्रश्न से प्रश्न बनने की संभावना रहती है उसको पढ़ डालना है। जो आपने एंड्रागॉगिकल जो इससे पहले पढ़ा था या एंड्रागॉजिकल जिसको कहते हैं अप्रोच, वही क्या है आपका शिष्य केंद्रित शिक्षा का शिक्षा है। ठीक है, तो देखिए शिष्य केंद्रित शिक्षा का अर्थ क्या होता है, शिष्यों द्वारा पसंद की जाने वाली नहीं। ठीक है, दूसरे आपका शिष्यों तथा शिक्षकों दोनों द्वारा पसंद की जाने वाली शिक्षा, ये भी नहीं। क्यों? ठीक है, क्योंकि जो शिष्य केंद्रित शिक्षा है वो कुछ अलग होती है। आगे हम देख लेते हैं, हमारे पास दो विकल्प अभी और बचे हुए हैं। तो देखिए इसमें कहा गया है शिष्यों के विकास से सरोकार रखने वाले लोगों द्वारा सार्थक एवं वांछनीय माने जाने वाली शिक्षा, तो ये भी इसमें नहीं होगा। आखिरी जो है देखिए, शिष्यों की आवश्यकताओं एवं जो उनकी आकांक्षाओं के अनुकूल शिक्षा होती है उसे ही क्या कहा जाता है, शिष्य केंद्रित शिक्षा कहा जाता है। तो विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। जो आपका शिष्यों की आवश्यकताएं और उनकी जो आकांक्षाएं हैं उनके अनुकूल जो शिक्षा दी जाती है वही आपकी क्या कहलाती है, शिष्य केंद्रित शिक्षा कहलाती है, या इसको हम कहते हैं शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षण, ठीक है, जिसको एंड्रागोजिकल अप्रोच कहते हैं। और एंड्रागोजिकल अप्रोच विस्तार से क्या चीज़ है ये हमने पहले उसमें जान लिया था कि इसमें जब अधिकतर क्या होता है, जो आपका शिक्षार्थी होता है वो आत्मनिर्देशित रहता है, ठीक है, और जो भी चीज़ें होती है उसके लिए स्वयं उत्तरदायी उसको माना जाता है, और उसका जो हित है वो केवल ज्ञान प्राप्त करने तक सीमित नहीं बल्कि उसकी विवेचना में भी निहित होता है। तो ये सारी चीज़ें थी, हालांकि हमने ये पहले भी डिस्कस कर ली थी, थोड़ा सा घुमाव के इस प्रश्न को पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने आपको इसको इस तरीके से रख दिया था। और ना सिर्फ इस प्रश्न की बात है दोस्तों, बहुत सारे प्रश्न आपके ऐसे बनते हैं, चाहे आपका टीचिंग हो चाहे आपका रिसर्च मेथडोलॉजी हो, वहाँ से ऐसे घुमा फिरा के ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं, बस आपने अपनी जो सेंस है उसको यूज़ करना है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या बयालीस है। देखिए इसमें इसमें पूछा क्या गया है, एक्साइट, अल्टा विस्टा और वेब क्रॉलर क्या हैं। तो आपने देखा होगा कि जो आपका आईसीटी है यहाँ से लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं, और जो आपका सर्च इंजन है या इंटरनेट जो टूल्स हैं इनके बारे में पूछा जाता है, ठीक है, ब्राउज़र कौन से हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स जो है आपके कंफ्यूज रहते हैं, जो कि बहुत ही एक इसको हम कह सकते हैं कि कॉमन सी चीज़ है, लेकिन हम फिर भी इसको गलत करके आते हैं। और यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है, आपका जो एक्साइट पूछा गया है, अल्टा विस्टा पूछा गया है और वेब क्रॉलर। तो ये जो आपके आते हैं देखिए ये आते हैं सर्च इंजन के अंतर्गत। तो इसको ब्राउज़र नहीं करना है क्योंकि ये आपका क्या है, सर्च इंजन है। अब देखिए सर्च इंजन का काम क्या होता है, ये एक ऐसा प्रोग्राम है जो इंटरनेट पर उपलब्ध जो सूचनाएं हैं उनमें से किसी विशेष सूचना को जो ढूंढकर कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रदर्शित करना इसका काम माना जाता है, जो आपका सर्च इंजन है, ठीक है। तो इसमें जैसे हम हमें जैसे कोई संस्थान है या किसी वस्तु या कोई भी चीज़ है आपकी, है ना, उसके बारे में कुछ भी सूचना अगर प्राप्त करनी हो तो हम क्या करते हैं, सर्च टूल का प्रयोग इसमें करते हैं, ठीक है। जैसे ये तो हो गया आपके, जैसे एक्साइट हो गया, अल्टा विस्टा वेब क्रॉलर इत्यादि इत्यादि, और साथ ही आपका गूगल हो गया, याहू हो गया, है ना, लाइकोस हो गया, हॉटबॉट इत्यादि, ये सब के सब क्या हैं, ये आपके सर्च इंजन माने जाते हैं, ठीक है। तो अगर हम ब्राउज़र की बात करें तो देखिए ब्राउज़र से रिलेटेड हमने पीछे वाले लेक्चर में प्रश्न कर लिया था, वहाँ पर हमने विस्तार से जाना था कि कौन-कौन से ब्राउज़र हैं, जैसा को ओपेरा हो गया, सफारी हो गया, क्रोम हो गया, है ना, मोजिला फायरफॉक्स हो गया। तो ये सारे के सारे क्या हैं, ये ब्राउज़र हैं। और ब्राउज़र क्या होता है ये हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मेनली क्या रखा था कि ये जो चीज़ें हैं ये क्या हैं, ये आपके सर्च इंजन हैं। सर्च इंजन का क्या काम होता है ये मैंने आपको बता दिया है। एक और चीज़ होती है मेटा सर्च इंजन, तो ये क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए आगे हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या 43 है। देखिए अनुसंधान जो रिसर्च से हमने रखा है, इसमें पूछा गया है कि आपकी जो परिकल्पना है या जिसको हम हाइपोथेसिस कहते हैं उसको परिभाषित करने का एक उपयोगी तरीका है, क्योंकि तो देखिए ये कहते हैं कि रिसर्च क्या है, आपका जो हाइपोथेसिस है उसको परिभाषित करने का एक उपयोगी तरीका है। क्यों? क्योंकि यह परीक्षण योग्य प्रस्ताव पर प्रभावित करता है, तो बिल्कुल गलत बात है। यह उपयुक्त रूप से वैज्ञानिक है। तो लास्ट लेक्चर में हमने वैज्ञानिक जो विधि थी अनुसंधान की उसके बारे में पढ़ा था, वहाँ पर हमने ये पढ़ा था कि जो आपकी परिकल्पना है यह वैज्ञानिक विधि के अंतर्गत नहीं आती है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए कि यह शोध के निष्कर्ष के लिए निर्विवाद प्रमाणों को कायम रखने की अनुमति देता है। तो ये भी क्या है, गलत है कि यह शोध के जो निष्कर्ष हैं उनको ये प्रमाणों को कायम रखने की अनुमति नहीं देता है। और इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार कि यह क्या करता है आपका जो परीक्षण योग्य प्रस्ताव के विकास की अनुमति देता है, है ना, कि जो भी आपका परीक्षण है उसको क्या देता है, विकास की अनुमति देता है, आपका जो हाइपोथेसिस है, आपकी जो परिकल्पना है। तो देखिए रिसर्च में हाइपोथेसिस के बारे में भी आपको पता होना चाहिए और और भी चीज़ें जो रिसर्च से रिलेटेड हैं उसके मार्ग में कौन-कौन सी बाधाएं आती हैं। आपने देखा होगा कि जैसे एक प्रश्न बार-बार पूछा जाता है कि क्रमानुसार इसमें रखना रिसर्च में, जैसे सबसे पहले नियोजन, फिर निष्कर्ष कब आएगा, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसमें आपका हाइपोथेसिस भी आती है कि वो किस नंबर पर आती है, ये विकास क्रम भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 44 है। देखिए यहाँ पर एक व्यक्ति जब स्वयं को वर्णित करता है तो उसे क्या कहा जाता है। हालांकि हल्का ही, हल्का ही प्रश्न है, इस तरीके के ही प्रश्न आप देखते हैं कि पूछे जाते हैं। यहाँ पर जो आपका संप्रेषण है उसमें से हमने ये प्रश्न उठाया है, हालांकि थोड़ा सा हल्का है या फिर हटके है, लेकिन फिर भी अपने आप में एक महत्वता लिए हुए ये प्रश्न है। तो यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी दोनों में मैंने इसको रख दिया है, इंग्लिश से ज़्यादा इसको समझना ईजी रहेगा हम सबके लिए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एक व्यक्ति जब स्वयं को वर्णित करता है तो उसे क्या कहा जाता है। तो स्व अवधारणा, स्व अनुभूति, स्व या जागरूकता या फिर आत्मसम्मान। तो देखिए आत्मसम्मान तो होगा ही नहीं, जब वो खुद को क्या कर रहा है, वर्णित कर रहा है, तो आत्मसम्मान तो नहीं होगा। ठीक है, सेल्फ अवेयरनेस की बात भी नहीं हो रही है वहां पर, तो ये भी गलत है। अब आता है आपका स्व अनुभूति या फिर स्व अवधारणा। तो ये थोड़े से दोनों क्या है, सेम सेम लग रहे हैं। तो यहाँ पर हमने देखना है स्व अनुभूति, खुद को वो अनु, खुद की अनुभूति मतलब, ठीक है, या जिसको हम सेल्फ परसेप्शन कह रहे हैं वो तो नहीं होगी, लेकिन आपका जो सेल्फ कॉन्सेप्ट है कि आप खुद को वर्णित कर रहे हैं तो अपना कॉन्सेप्ट होगा ना, आपका अपना एक अवधारणा होगी, ठीक है, तो वो वहां पर दर्शित प्रदर्शित होगी। तो इसलिए जो स्व अवधारणा है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों जो आपका यूजीसी नेट का पेपर है देखिए उसमें हमेशा सब जो आपके विकल्प होता है होते हैं उनको देख के ऐसा लगता है कि इसका यही उत्तर सही होगा, यही सही होगा, और कंफ्यूजन में हम क्या कर देते हैं कि किसी दूसरे पे ही चले जाते हैं। तो जिस पर सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होगी उसको ही आपने करना है और बहुत सोच समझ के करना है। मैं हर वाले लेक्चर में आपको यही चीज़ कहता हूँ कि फर्स्ट पेपर जो है वो बिल्कुल ठंडे दिमाग से करना है, उसमें हड़बड़ाना बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि समय कम होता है लेकिन फिर भी जो लास्ट तक स्थिर रहता है, ठीक है, सच्चा सिपाही होता है वो अंत तक लड़ता है, अंत तक लड़ते रहना है। और इसी उम्मीद के साथ चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या 45। तो इसमें देखिए भिन्न भिन्न वेबसाइट पर भिन्न भिन्न विषयों के संदर्भ में जाने बिना किसी उद्देश्य के बस इंटरनेट चलाना क्या कहलाता है। तो आपने देखा होगा कि हम भी कई बार ऐसा कर देते हैं कि अपने फ़ोन को छेड़ के हम कोई भी वेबसाइट में कुछ भी चीज़ें जो दिख रही हैं हम उसको क्या करते रहते हैं, ढूंढते रहते हैं। तो इस चीज़ को क्या कहा जाता है कि जो भी ये काम होता है उसको क्या कहा जाता है? वेब ब्राउजिंग है या वेब सर्फिंग है या वेब हैकिंग है या फिर वेब कैस्ट है, तो वेब क्वेस्ट जिसको कहते हैं। तो देखिए जब हम इस तरीके की चीज़ें करते हैं बिना किसी उद्देश्य के तो उसको कहते हैं वेब सर्फिंग, या फिर समस्याओं को इधर उधर अलग अलग तरीके से उसको ढूंढते रहते हैं हर कहीं जो भी चीज़ हमें दिख रही है। तो वेब सर्फिंग इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगर बात करें हम देखिए वेब ब्राउजिंग की, तो वेब ब्राउजिंग में भी ठीक ऐसी ही चीज़ें होती हैं, लेकिन वहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि वहाँ पर हम किसी विशिष्ट चीज़ को सर्च कर रहे होते हैं। ठीक है, मान लीजिए आपने फर्स्ट पेपर के बारे में ही कुछ पढ़ना है तो आप उसी चीज़ को ही वहाँ पर क्या कर रहे हैं, जैसे फर्स्ट पेपर में आपने रिसर्च को पढ़ना है तो रिसर्च को ही आप ढूंढेंगे। ठीक है, तो अगर आप किसी बिना किसी बिना उद्देश्य के ही, है ना, कुछ अलग चीज़ ही ढूंढ रहे हैं अलग अलग जगह पे जाके, तो वो आपका वेब सर्फिंग है। अगर आप पर्टिकुलर एक ही चीज़ को ढूंढ रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, वो आपका वेब ब्राउजिंग है। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, हालांकि ये दोनों चीज़ें सेम सेम ही है, बस वेब ब्राउजिंग में आपका विशिष्ट चीज़ आएगी आएगी। विशिष्ट से मतलब है कि कोई विशेष चीज़ सर्च कर रहे हैं, जबकि वेब सर्फिंग में आपका भिन्न भिन्न विषयों के संदर्भ में अलग अलग जो आपके टॉपिक्स हैं या उनको आप सर्च कर रहे हैं। ठीक है, तो इसके अलावा वेब हैकिंग और वेबकास्ट है, ये क्या होते हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं। अगर आपको नहीं मालूम तो हम आगे वाले लेक्चर में इसके ऊपर भी आपके लिए एक आधा प्रश्न जरूर लेके आएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और, और देख लेते हैं प्रश्न संख्या छियालीस। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, सैकड़ों जो आपके ब्लॉग्स होते हैं वो किस में शामिल होते हैं। तो ब्लॉग्स आप देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो है ब्लॉगिंग करते रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूछा गया है कि सैकड़ों जो ब्लॉग्स हैं वो किस में सम्मिलित होते हैं। तो विकल्प हैं देखिए स्पूल, सोशल मीडिया, स्प्लॉग या फिर स्प्लाग। तो एक स्प्लाग है देखिए, दूसरा आपका क्या है, स्प्लॉग है। तो इसमें आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। तो देखिए सोशल मीडिया, सोशल मीडिया तो इसका आंसर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपका जो सोशल मीडिया है देखिए ये एक शब्द है जिसका उपयोग जो विभिन्न प्रकार का वर्णन करने के लिए किया जाता है। ठीक है, जैसे आपका इस कार्य में टू पॉइंट जो जीरो एप्लीकेशन का उपयोग किया जाता है, जैसे आपका सोशल नेटवर्किंग जिसको हम कहते हैं, इसके अंतर्गत लोग वेबसाइट और जो सोशल मीडिया की सहायता से जो अपना नेटवर्क बनाते हैं, जैसे आपका फेसबुक वगैरह जो भी है, आप जानते हैं सोशल मीडिया के बारे में। अब जो आपका स्पूल है देखिए वो क्या चीज़ है, जिसको आप सिमुल्टेनियस पेरिफेरल्स ऑपरेशंस ऑनलाइन जिसको कहा जाता है। देखिए इस तकनीक का उपयोग करते हुए जो आउटपुट सीधे प्रिंटर पर नहीं भेजा जाता, इससे पहली बार एक मध्यस्थ फाइल के माध्यम से, जैसे कि एक डिस्क फाइल में स्थानांतरित किया जाता है। ठीक है, आउटपुट को अलग-अलग फाइलों में संग्रहित किया जाता है और एक पर मुद्रित किया जा सकता है, है ना, जो समय की उपलब्धता के आधार पर बाद का वितरण आदि किया जा सकता है। तो ये आपका स्पूल है। तो ये भी इसमें नहीं आएगा, जो आपके सैकड़ों ब्लॉग्स इत्यादि इसमें शामिल नहीं होते हैं। फिर आता है आपके पास स्प्लॉग, जो S P L A G है। तो इसका मतलब क्या है, देखिए स्प्लाग, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या होता है कि किसी को तब तक स्पैमिंग करते रहना जब तक कि उसके कंप्यूटर में बहुत गड़बड़ होनी शुरू ना हो जाए, तो वो है आपका स्प्लाग, ठीक है। वो कंप्यूटर क्रैश हो जाए उसको क्या कहा जाता है, स्प्लाग। मतलब कि आपका जो हैकिंग से रिलेटेड है, ये आपका जो ईमेल हैकिंग है, ठीक है। जैसे अलग अलग है ईमेल हैकिंग के जो भी प्रकार हैं, देखिए उनमें से आपका जो चौथा माना जाता है इसको सप्लाग, कि किसी को तब तक स्पैमिंग करते रहना जब तक कि उसके कंप्यूटर में बहुत गड़बड़ ना शुरू हो जाए और कंप्यूटर क्रैश ना हो जाए, वो कहलाता आपका स्प्लाग। तो अब आता है आपका जो आखिरी है वो देखिए, वो है स्प्लॉग। तो अब स्प्लॉग में क्या चीज़ है, देखिए स्प्लॉग ये बोलता है कि एक जो साइट निर्माता अगर इसका होता है, यानी एक जो स्पॉगर होता है, ठीक है, एक सुंदर विषय ढूंढकर जो है आगंतुकों को क्या करता है, वो आकर्षित करता है, ठीक है, और इसका उपयोग वो ट्रैफिक बढ़ाने के लिए करता है। इसमें सैकड़ों ब्लॉग सम्मिलित होते हैं और ब्लॉग बनाने वाले को क्या कहा जाता है, स्प्लॉगर कहा जाता है। तो मतलब जितने भी ब्लॉग्स वगैरह हैं ज़्यादा इसमें सम्मिलित होते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है, स्प्लॉगर कहा जाता है। तो इन दो में कंफ्यूज नहीं रहना है, स्प्लाग और स्प्लॉग में। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या सैंतालीस है, यहाँ पर देखिए, सतत एवं स्थायी विकास किस प्रकार की अवधारणा से संबंध रखता है। तो देखिए जो सस्टेनेबल आपका डेवलपमेंट है वहाँ से प्रश्न बनने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। तो आप जो एनवायरनमेंट स्टडीज़ है या एनवायरनमेंट जो हमारा एक टॉपिक इसमें लगा हुआ है उसको भी ज़रूर पढ़िएगा, वहाँ से भी प्रश्न आते ही आते हैं। तो यहाँ पर सतत एवं स्थायी जो विकास की किस प्रकार की अवधारणा से संबंधित है, तो ये है आपका देखिए नवनियतिवादी अवधारणा। तो विकल्प नंबर तीन इसका बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 48 है, अम्लीय वर्षा से किस प्रकार रासायनिक अपक्षय बढ़ते हैं। तो देखिए जो आपकी अम्लीय वर्षा है उससे पूछ रहा है ये कि किस प्रकार रासायनिक अपक्षय बढ़ते हैं। ये वाला प्रश्न भी हमारा पर्यावरण से रिलेटेड ही है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा हाइड्रोलिसिस, विकल्प नंबर दो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 49 है, यहाँ पर देखिए इसमें यह पूछा गया है कि निम्नलिखित में से समव्यावसायिक जो डिग्री की पाठ्यक्रम सामग्री किस पर जोर देती है, है ना, समव्यावसायिक डिग्री। तो ये देती है आपकी देखिए कौशल और व्यवहारिक विश्लेषण प्राप्त करने पर। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा कि आपकी जो समव्यावसायिक डिग्री का पाठ्यक्रम सामग्री किस पर जोर देती है, आपका जो कौशल है और आपकी जो व्यवहारिक विश्लेषण है वो प्राप्त करने पर ये जोर देती है।
ठीक है, तो हायर एजुकेशन और आपका एनवायरनमेंट, इसके साथ ही साथ आपका संप्रेषण और टीचिंग और आपका जो अनुसंधान वाला पोर्शन है, तो ये वाले पोर्शन ऐसे हैं जहाँ से आपको प्रश्न आते ही रहते हैं, बार-बार ही आते हैं। तो इनको आप ज़्यादा थोड़ा बहुत समय दें, क्योंकि थोड़ा सा दिमाग लगाने के बाद ये आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाते हैं। चलिए आज का आखिरी प्रश्न हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से भारतीय जनसंचार संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो कई बार इस तरीके का साधारण सा प्रश्न भी आपको पूछ लिया जाता है कि ये कहाँ पर स्थित है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका नई दिल्ली, है ना, जे एन यू। ठीक है, तो सही उत्तर इसका क्या होगा आपका, Indian Institute of Mass Communication, कहाँ पर? नई दिल्ली। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 17 अगस्त 1965 को यूनेस्को की सहायता से। ठीक है, तो ये थे आज के 10 प्रश्न दोस्तों। अगर इन प्रश्नों में कुछ एक गलतियां हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन जाकर में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।